भक्तपुर मा फागुन 11 गती मृत फेला परेका गुबाल धकाल को हत्यामा समलक न बेक्ति लाई प्रहरीले पक्रावगरी सर्वजाने करेको सा आधवार काश्मंडु मा पत्रकार सम्मिलान गरी काश्मंड उपते का अफरात अनुशन्दान कारलेले हात्याम समलक न भक्तपुर का 29 बर्षा का संतो स्वाल लाई पक्रावगरी सार्वजाने करेको हो भागुन 10 का दे जिल्ला 13 गाउंपाली का ओड नमबर 2 घर भई हाल जिल्ला भक्तपुर सुरे बिनैक नगर पाली का ओड नमबर 8 बसने बर्षा 33 को गोबाल धकाल के शिर्माती रियनु धकाली आफनो शिर्मान हराईको रा शिर्मान चाईये सुरे बिनैक जंगल मा 2 लाख ली आउनु भनी आफलाई फोन आयको पनी पिरिद प्रहारी ब्रिद जगाती मा उबस्तित भाई सुचना देवाची प्रहारली अनुसुन्दान गर निक्रमा 11 गजि भक्तपुर सुरे बिनैक नगर पाली का ओड नमबर 8 इस्तित प्रोधन बसनेत को गोठ मा 11 गुबाल प्रशाद धकाल मृत अबस्तमा फिला परेको प्रहारली बता है को सा परिशरका प्रहारी निरिच्यक निर्मल थापले घटनाम समलक्न जिल्ला भक्तपुर चागुन नारे नाग नवर पाली का चाग बर्ष्च उना तीस को संतो जुआल रहेको बताम फाई बर्षा त्यसको गोपाल दकाल की शिर्मती बेनू डकाल ले आपनो शिर्मान अराएको रस्रीमान चाहिए शुरेबिनायक जंगल मा रू त्विलाह लिए आउनू बनिये अपलाई फोन आएको बनिये पिडित प्रहारी बित्त जगाती मा उपस्तित पहरा आमले सुचना सुचना देव बजी वहांको खोश्तलास गर्नेक्रम मा मिती द्यजर अशी साल एगार मैना एगार गते दस बजे को समय मा अक्तबूर सुरेबिनायक नगरपालिका और नगर आठ इस्तित रोधन बसनेत को गोठ मा नीज कोपाल प्रसाद टकाल मृत अबस्ता मा फेला पर् जहार झाल नगर में धनदार सुरेबिनाश ऑगट जार आऐ ईस्तित आल